तो आज लेकें आप सबी बाईयों के लिए 20 लिटर मिलक कैपेसिटी की बफैलों जिसकी गारेंटी है विए 20 लिटर दूद देगी क्योंकि इसकी जो मिलक लाइन है बहुत ही जबरदस्त है और इसने पहली बार ने मैं ही जोटी ने 17 लिटर प्लस तक दूद दिया है दूसर लगबग 15 से 14 से 15 लिटर दूद ओरड़ी तैयार है तो सबी बाईयों का रामरा मैं आपका बाई सुबास बिशनोई आप सबी बाईयों का आपके अपने यूटुब चैनल पे स्वाक्त करता हूं वेलकम तो आज जो भी बाई इस वीडियो को इस चैनल पे पहली बार कर लें और पास में दिएगे गैंटी के निशान को जरूर से दबा लें जी तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं पहले आपको सबसे पहले जोटी चला के दिखाई जा रही है सेकिन लेक्टेशन यानि कि यह जोटी दूसरे ब्यांत के अंदर है तो इसको पूरा खोल के चला के दिखाया जा रहा है आप हर बाईची प्रकार से देख लेवें इसकी अडर की बनावट थनों की बनावट हर एक चीज एक्स्ट्रा ओड़नरी की है पूरा द्यान से देख लेवें चारों थन देख सकते मुठिया है गोल रिंग सेंग है हाइट पूरी है पूरी आप देख सकते हैं कितनी शानदार है तो बहुत अच्छा बफैलो है कोई भी बाईच को परचेज कर सकते हैं इस बैंस को सेल के लिए अवेलबल करवा रहे हैं सत्गुरु डेरी फरम वीलेज केसरी सिंगपुर डिस्टिक सरी गंगानगर और स्टेट राजस्तान तो इसक की मिलकिंग कैसी है और इसके जो थणों की बनावट है इनमें दार कितनी नरम आती है ये भी इस वीडियो के मादम से आप देख पाएंगे तो सबी बाई वीडियो को अंतक देखा करें हमारा ये प्रयास रहता है भी एक अच्छी वीडियो आपको बना के दिखाएं और हर बाई वीडियो को शेयर करें जिससे कि हर बाई एनिमल्स के जो इनका जानकर यो तिनके बारे में जादा जानकर हो और एक अच्छा पसूदन परचेज कर सकें तो आप देख सकते हैं चारो थणों के बनावट काफी शांदार और इसका पावस देख सकते हैं अब दारे मार के वे आपको दिखाए जाएंगी वी कितनी नरम दार की बैस है यह आप देखेंगे वीडियो के मादिमसे तो आज कि वीडियो अगर आपको पसंद आए तो हर बाई वीडियो को लाइक जुरूर से करें और हर बाई वीडियो को शेर करें कोमेंट करें तो खाली बाल्टी आप देख चुकें तो देख सकते पहले थनकिदार नमबर दो पावस देखिए बैसका कितना जबर्दस्त है कितना दूद का प्रे